नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 मार्च से 20 मार्च मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम आपको जो जानकारी देने वाले हैं दोस्तों, यह बात आपने पूरे यूट्यूब पर कहीं नहीं सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ऐसी जानकारी कोई नहीं बताता। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस न करें और अकेले में देखें, क्योंकि दोस्तों आपकी जीवन काल की सबसे बड़ी खुशखबरी अब आपको मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप यह बात जानते हैं कि किस्मत का लिखा कोई नहीं बदल सकता। जो भगवान हमारे किस्मत में लिखते हैं वो हमें एक ना एक दिन जरूर ही मिलते हैं, भले ही थोड़ी देर होती है, लेकिन दोस्तों भगवान के घर देर नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, अब आप सभी को बता दें कि ईश्वर का संकेत मिल चुका है, परमात्मा का संकेत मिल चुका है कि आपके जीवन काल में परमात्मा का अब चमत्कार चलेगा। अब आप सभी के जीवन काल में यह चमत्कारी देवी महिला से होगा आपका संगम। जी हाँ दोस्तों, और इनमें आप सभी के जीवन काल पूरी तरह परिवर्तन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आज के इस हमारे जुआने से आपको जो भी जानकारी मिलने वाले हैं दोस्तों, आपके मन को, मन के हृदय को खुश करने वाले साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, बरसते दोस्तों आप सभी से बस यही निवेदन करेंगे कि दोस्तों वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो दोस्तों यह बात आपको समझ में आ जाएगी कि यह वीडियो कितना महत्वपूर्ण आप सभी के लिए था। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह देवी महिला, यह चमत्कारी महिला की संगम आप पर होना दोस्तों आप सभी के जीवन काल में वृद्धि को दर्शाता है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि परमात्मा का यह भारी संकेत हमारे जीवन काल में तभी आते हैं जब दोस्तों हम अच्छे कर्म करते हैं। जी हाँ दोस्तों, जब हमारे अच्छे कर्म का पलड़ा भारी हो जाता है तब दोस्तों ईश्वर हमें ऐसे संकेत देते हैं कि हमारे अच्छे दिन आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और अब आपका अच्छा समय आने वाला है, अच्छा दिन आने वाला है। तो दोस्तों ऐसे में आप कोई भी गलती ना करें और दोस्तों हर एक महत्वपूर्ण समयों का सही तरीके से सदुपयोग करें। जी हाँ दोस्तों, और आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सभी के बारे में बात करेंगे कि दोस्तों आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी है, कौन सी सही समय पर कौन से सही कार्य करने हैं। यह परमात्मा का भारी संकेत और यह देवी महिला से संगम आप सभी के जीवन काल में कौन-कौन सी बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको कौन-कौन से नए मौके दिलाने वाले हैं आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में, प्रत्येक क्षेत्र में यह चमत्कारी महिला आपके जीवन काल में क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं, हर एक जानकारी इस वीडियो में समाहित है। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना अब आपका दायित्व होता है। जी हाँ दोस्तों, उससे पहले दोस्तों जो भी शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव जरूर लिख दें। दोस्तों शनिदेव का आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा।
जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों इस चैनल पर आप नए हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अच्छी विचार से, एक बहुत ही अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको अपने जीवन काल में याद रखने हैं। दोस्तों यकीन मानिए इनसे आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा। तो दोस्तों इन्हें बहुत ही गौर से सुनिएगा कि दोस्तों कोई लाख करे चतुराई, तकदीर का लिखा ना मिटेरे मेरे भाई, राजा हो या रंक उसके वहां होगी सबके कर्मों की सुनवाई। जी हाँ दोस्तों, जीवन में सबसे ज्यादा भगवान वही है जिसके पास भोजन के साथ भूख है, बिस्तर के साथ नींद है और धन के साथ धर्म है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको यह बातें अच्छी लगी हो, यह बातों को आप समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह देवी महिला के संगम होने से आपके जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव करने वाले हैं, आपके जीवन में पारिवारिक जीवन प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या शनिदेव खुशखबरियां देने वाले हैं, बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों शनिदेव का आशीर्वाद अब आपके जीवन काल पर पड़ने वाले हैं। अब आपके वह रुके हुए कार्य भी संपन्न हो जाएंगे जो कि दोस्तों आप पिछले समय से काफी समय से परेशान थे, वह कार्य पूरा नहीं हो पा रहा था। दोस्तों देखते देखते शनिदेव की कृपा से वह पूरा होते जाएंगे। दोस्तों याद कीजिए कि आप पिछले समय में अपने जीवन काल से बहुत ही परेशान हो गए थे, अपने जीवन से बहुत ही तंग हो गए थे और दोस्तों वह समय में आप सिर्फ और सिर्फ शनिदेव को याद किए थे। इसलिए दोस्तों शनिदेव ने आपको यह एक वरदान दिए हैं जिससे दोस्तों अब आपका जीवन ही बदल जाएगा। अब दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करने वाले हैं। स्वयं शनिदेव का आशीर्वाद अब आपको प्राप्त होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों शनिदेव की कृपा से आपकी कोई योजना बेहतरीन तरीके से क्रियान्वित भी होगी, जिससे सुकून और शांति मिलेगी। घर में नजदीकी संबंधियों के आगमन से प्रसन्नता मिलेगी। फाइनेंस संबंधी कार्यों में भी सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। आपके सहयोग से परिवार में चल रही किसी समस्या का समाधान मिलेगा। शॉपिंग आदि में सुखनामा समय व्यतीत होगा। किसी महत्वपूर्ण कार्य को करने से पहले उसके बारे में छानबीन अवश्य कर लें। आप अपने कार्य को बेहतरीन अंजाम दे पाएंगे। दोस्तों शनिदेव की कृपा से आप प्लानिंग किए हुए कार्य समय पर पूरे हो जाएंगे। अब आपका आने वाला समय एक सफलतादायक रहेगा। परिवार के किसी वारिस व्यक्ति द्वारा महत्वपूर्ण सलाह मिलेगा जो कि आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगी। अपनी सोच भी सकारात्मक और संतुलित बनाने के लिए कुछ समय धार्मिक अथवा आध्यात्मिक गतिविधियों के लिए भी समय जरूर निकालें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। दोस्तों शनिदेव ने दे दिए हैं आपको बहुत ही बड़े संकेत, अपने सपने साकार करने का समय आ गया है। सिर्फ मेहनत और दृढ़ निश्चय रखने की जरूरत है। कोई सुखद समाचार भी आपको यह समय में मिलेगा।
दिन की शुरुआत में अपने कामों को रूपरेखा बना लें। इसमें गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। आज कोई लाभदायक सूचना भी मिल सकती है। दोस्तों, कारोबारी मामले में प्रभावशाली लोगों के साथ मेल जुलाल बढ़ना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। हालांकि अभी इनकम समान ही रहेंगे। मशीनरी स्टाफ से जुड़ी मोटी समस्या हल हो जाएगी। दोस्तों, इनके साथ साथ आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत होगी। बातचीत के दौरान बहस की स्थिति में ना आए, वरना इसका असर रिश्तों पर पड़ सकता है। युवा और मौज मस्ती में अपना समय व्यर्थ ना करके अपने करियर पर ज़्यादा ध्यान दें। कार्य क्षेत्र में आपको अपनी क्षमता साबित करने के लिए बहुत ही मेहनत की जरूरत है। हालांकि आप अपनी भरपूर मेहनत व योग्यता द्वारा अपना टारगेट हासिल कर लेंगे। किसी कंपनी से महत्वपूर्ण अथॉरिटी मिलेगी जो कि आपके लिए फायदेमंद रहेगा। और दोस्तों, यह कृपा सिर्फ शनिदेव का होगा। ध्यान रखें कि कोई भी योजना बनाने से पहले उस पर गंभीरता से विचार अवश्य कर लें, न कुछ गलतियां भी हो सकती है। नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से गलत सलाह आपको आपके लक्ष्य से भटका सकती है। बेहतर तो यही है कि अपने कार्य क्षमता पर ही विश्वास रखें। व्यवसाय में कामकाज को लेकर की गई नजदीकी यात्रा आपके लिए फायदेमंद रहेगी। इन दिनों में आपकी परिस्थितियां भी बेहतर होने लगेगी। नौकरी पेशा लोगों को बदलाव संबंधी अवसर भी मिल सकता है। तो आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोक झोंक रहेगी। संतान के करियर संबंधी कोई शुभ समाचार मिल सकता है। प्रेम संबंधों में समय व्यर्थ न करें। दोस्तों, मैं आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो मांसपेशियों में खिंचाव और दर्द की समस्या बढ़ सकती है। भरपूर आराम लें, तब व्यायाम करना जरूरी होगा। खानपान तथा दिनचर्या के प्रति लापरवाही आपके स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक रख सकती है, इसलिए व्यवस्थित दिनचर्या रखें, आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। दोस्तों, मैं बात करता हूँ आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, शनिवार के दिन जल में चीनी एवं काला तिल मिलाकर पीपल की जड़ में अर्पित करें और तीन परिक्रमा करें, इससे शनि दोष खत्म होंगे। और शनिवार के दिन उड़द दाल की खिचड़ी खाने से भी शनि दोष खत्म होते हैं। दोस्तों, यह उपाय आपके लिए बहुत ही लाभदायक रहेगा। दोस्तों, बात करते हैं आपका लकी रंग और लकी अंक क्या है। दोस्तों, आपका लकी रंग हरा है और लकी अंक पाँच है। दोस्तों, भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।